हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अब JEE advanced के लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे, क्योंकि जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे टफेस्ट एग्जाम आने वाला है वो JEE advanced ही है। ठीक है, तो आइए JEE advanced का कुछ PYQ प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका डिफरेंशियल इक्वेशन जो कि दिख रहा है सामने। सेकंड है आपके पास एक Limits का प्रॉब्लम, वो, वो भी JEE advanced का ही है। और third is also a very good question from integration, और वो भी क्या है, JEE advanced का ही है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं और कैसे कैसे हम लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। कहीं कुछ स्टेप इजी होता है, किसी किसी स्टेप में आपको फंसाने का कोशिश कर सकता है। तो जो फंसाने वाला स्टेप है, जो सबसे, अ, क्रिटिकल बोल सकते हो वो स्टेप होता है, उससे हम कैसे निकले, इस पे ही हमें काम करना है। ठीक है, और जहाँ पे जो कैलकुलेशन के साथ मैं पूरा डिटेल में कहने का मतलब है ना, सॉल्यूशन आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। एक एक स्टेप करूँगा, एक भी स्टेप को नहीं छोड़ूँगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन डिफरेंशियल इक्वेशन, ये प्रॉब्लम है JEE advanced 2023। Differential equation वैसे भी स्कोरिंग एंड इजी चैप्टर माना जाता है, इसका प्रॉब्लम आपसे होने का चांस 99% रहता है, अगर JEE mains पे भी आ जाए या फिर JEE advanced का प्रॉब्लम ही क्यों ना हो। ओके, तो चलिए देखिए क्या क्या करना है हमें। तो सबसे पहले क्वेश्चन को केयरफुली रीड करना है। देखिए, for x belongs to R, let yx be a solution of the differential equation this such that y2 is equal to 7, then the maximum value of the function this. Okay, तो थोड़ा सा डिफरेंशियल इक्वेशन का प्रॉब्लम तो है, इजी तो है, लेकिन आपके साथ थोड़ा सा इसने एक काम और किया है कि then the maximum value of the y x, मतलब जो भी आपके पास फंक्शन आएगा उसका हमें मैक्सिमम वैल्यू भी निकालना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व कर सकते कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए क्या गिवन है मेरे पास, a x square minus five और यहाँ पे लिखा हुआ है d y upon d x minus two x y which is equal to minus two x into x square minus five whole square. तो देखो डिफरेंशियल इक्वेशन का प्रॉब्लम जब भी आपके सामने आए और आपको पकड़ में नहीं आ रहा है कि ये किस फॉर्म में गिवन है, डिफरेंशियल इक्वेशन का कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म है ना, linear differential equation, variable separable, फिर आपके पास हो गया होमोजीनियस है, तो किस फॉर्म में है पकड़ में नहीं आता है। तो सबसे आसान तरीका है कि जो dy upon d x है, जो कि हमें ये दिख रहा है, तो इसके कोफिशिएंट जो भी है ना उसको वन कर दो सबसे पहले, जो भी गिवन है। तो उस, उसको करने के लिए सबसे बेस्ट उपाय है कि जो भी इसका कोफिशिएंट है उससे हम दोनों साइड क्या कर लें, डिवाइड कर लें। ठीक है ना, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, या फिर यहाँ से ये पूरे पार्ट को कॉमन लेके भी आप प्रोसीड कर लो, बात एक ही है। ठीक है, अब हम सबको अलग अलग लिखेंगे, यानी कि दिस अपॉन दिस, तो क्या बनेगा ये d y upon d x minus this upon this करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस फाइव और यहाँ पे y which is equal to this upon this करेंगे तो देखो ए से और ए क्या हो गया, गायब हो गया, बच गया माइनस टू एक्स और into x square minus five, ये मेरे पास हो गया। ओके, अब ये साफ दिख रहा है ये कौन सा फॉर्म बन गया, ये बन गया मेरे पास लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन।
linear differential equation, ठीक है, जिसको हम लोग शॉर्ट में एल डी ई भी बोलते हैं। और इसका फॉर्म क्या है, तो इसका फॉर्म है d y upon d x plus p y equal to क्या होता है, क्यू होता है, where p and q are function of x only, मतलब पी और क्यू की जगह फंक्शन ऑफ एक्स हो सकता है, जैसे sine x cos x x x square like that. Okay, अब इसका सॉल्यूशन कैसे निकलता है, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे देखो रिक्वायर्ड सॉल्यूशन, ठीक है ना। रिक्वायर्ड सॉल्यूशन क्या होता है, तो y इंटू आई एफ। अब आई एफ क्या है मैं बताता हूँ अभी, integrating factor which is equal to integration q into I F और यहाँ पे डी एक्स और प्लस क्या लिख देते हैं सी, ठीक है। यहाँ पे मेंशन कर दूँ where I F equal to E integration P D x, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर, राइट, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ आ जाइए, यहाँ पे जो हमने डिफरेंशियल इक्वेशन ड्राइव किया है, मतलब जो गिवन था क्वेश्चन में d y upon d x minus two x upon x square minus five और यहाँ पे y which is equal to minus two x minus two x into x square minus five, यही गिवन है। ओके, जब हम लोग इसको d y upon d x and then plus d लिखा हुआ, ठीक है ना, p y equal to q से कंपेयर करेंगे तो p इक्वल टू देखो क्या आ रहा है, p इक्वल टू आ गया मेरे पास माइनस टू एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, ठीक है, और q इक्वल टू कितना हो गया, तो माइनस टू एक्स और into x square minus five, ठीक है। सो बस अब फटाफट आपको क्या करना है, सबसे पहले आई एफ निकाल लेते हैं। तो I F equal to E integration P D x, ठीक है, which is equal to E integration, अब पी का वैल्यू कितना है, so minus two x upon x square minus five और यहाँ पे क्या लिख लेंगे डी एक्स, ठीक है। अब इसको इंटीग्रेट करना कितना टफ है, आपको क्या करना है, टी इक्वल टू क्या ले लेना है एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, तो d t upon d x equal to क्या हो जाएगा टू एक्स, तो d t equal to direct two x और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। अब इसको अगर लिखना चाहूँ तो ये क्या लिखा हुआ है, ई माइनस बाहर कर दूं, ये हो जाएगा इंटीग्रेशन डी टी अपॉन में कितना हो गया टी, ठीक है, which is equal to E minus यहाँ पे क्या लिख लेंगे L N T which is equal to, अच्छा e to power minus L N T को हम लोग वन अपॉन में e to power L N T भी लिख सकते हैं, which is equal to one upon में ई टू द पावर, अच्छा एक काम करो यहाँ पे वन अपॉन में हटाओ इसको, अब देखो, अब एक काम करो ना, देखो यहाँ पे E one upon e to the power L N T, ये क्या हो जाएगा वन अपॉन टी होता है। आपको पता है ना कि ई और यहाँ पे एल एन हो और यहाँ पे एफ एक्स है, मतलब ये गिवन होता है, तो हमारा आंसर क्या आता है एफ एक्स होता है। यहाँ पे कोफिशिएंट कितना है वन है, तब तो वही इसी का यूज करके हमने लिख दिया वन अपॉन टी, और फाइनली हमने टी क्या माना था तो ए एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, यानी कि हमारे पास आई एफ आ गया। ओके, अब हम लिखते हैं रिक्वायर्ड सॉल्यूशन।
रिक्वायर्ड सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, तो y into I F, I F क्या है हमारे पास, तो वन अपॉन में, आ, x square minus five which is equal to integration q। अब q देखना पड़ेगा ना, q क्या है, तो minus two x into x square minus five, minus two x into x square minus five और into I F, one upon में क्या एक्स स्क्वायर माइनस फाइव और यहाँ पे डी एक्स अंदर प्लस ही लगा दिया। ओके, तो देखो ए से और ये क्या हो गया कैंसिल आउट, यहाँ पे बच गया तो y, और यहाँ पे y क्या है पता है, इसको y को आप वाई एक्स भी लिख सकते हो क्योंकि ये फंक्शन ऑफ x ही है, ठीक है। तो y x upon divided by x square minus five which is equal to minus two कर दूँ, इंटीग्रेशन क्या लिखा हुआ है एक्स और डी एक्स लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा तो प्लस सी यहाँ पे लगा ही दिया है तो प्लस सी लगाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हम इंटीग्रेट ही कर लेंगे। तो कितना हो जाएगा, minus two into x square by two, यानी कि minus two into x square upon two plus c which is equal to कितना हो जाएगा minus x square plus c, आ गया ना। तो वाई एक्स इक्वल टू, अच्छा इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, देखो एक्स स्क्वायर माइनस फाइव और ब्रैकेट के क्या लिखा हुआ है सी माइनस एक्स स्क्वायर, ये हमारे पास क्या आ गया सॉल्यूशन तो आ गया है। अब हमें क्या करना है, सी का वैल्यू निकालना है सबसे पहले, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, ठीक है। ओके, तो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन के लिए y two equal to seven दे रखा है। ओके, तो हमारे पास y two equal to seven यानी कि x का वैल्यू टू दे रखा है और y का वैल्यू क्या दे रखा है सेवन दे रखा है, ठीक है। सो अब यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास x का वैल्यू क्या टू, तो y का वैल्यू कितना हो गया सेवन। चलो पुट कर देखो y two which is equal to, हमने टू यहाँ पुट करना है तो two square minus five bracket c minus कितना हो जाएगा टू स्क्वायर, और ये कितना गिवन है seven which is equal to ये कितना हो गया माइनस वन, और ये क्या हो जाएगा c minus c minus four. Okay ठीक है, तो सेवन इक्वल टू क्या हो जाएगा minus c and then plus four. तो हम c का वैल्यू अगर इधर लाए इधर लाए तो c इक्वल टू कितना हो जाएगा माइनस थ्री। चलो हमारे पास c भी निकल चुका है। ओके, अब डायरेक्ट हम लोग यहाँ से लिखते हैं, देखो तो y x इक्वल टू क्या आ गया, तो आ गया मेरे पास एक्स स्क्वायर माइनस फाइव और इंटू कितना minus three and then minus कितना एक्स स्क्वायर। अच्छा अभी ये तो हमारे पास रिक्वायर्ड सॉल्यूशन आ चुका है, हम सी भी निकाल चुके हैं, क्या निकालना है maximum value of function this, ठीक है। तो अगर हमें अच्छे से आता है तो इतना टाइम लगाकर थोड़ी ना क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, हम तो फटाफट क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ये तो बस समझाने के लिए एक एक स्टेप आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मैं, ताकि सबको समझ में आ जाए। तो देखिए बस क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं फटाफट। तो ये कितना लिखा हुआ है माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और यह हो जाएगा कितना प्लस फाइव एक्स स्क्वायर, यानी कि कितना टू एक्स स्क्वायर, डायरेक्ट लिख देता हूँ ना। एंड uh, ये माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस फिफ्टीन हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास minus x to power four. अच्छा इसको हम लोग माइनस अगर कॉमन ले लें, क्योंकि एक्स टू पावर फोर को मैं पॉजिटिव करना चाहता हूँ, तो ये लिखा हुआ है x to power four and minus कितना लिखा हुआ है two x square and then minus कितना हो जाएगा फिफ्टीन। अब इसी का मुझे मैक्सिमा निकालना है तो हम direct completing the square करके निकाल सकते हैं ना। कैसे देखो, तो माइनस यहाँ पे क्या कर दूंगा मैं, तो ये लिखूंगा मैं एक्स स्क्वायर माइनस वन और यहाँ पे होल स्क्वायर कर दूँ, ठीक है ना, इतना पार्ट। तो एक्स टू पावर फोर हो गया, माइनस टू एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस वन एक्स्ट्रा आया था तो मैं यहाँ पे माइनस सिक्सटीन लिख दूंगा, ठीक है। देखो ये पूरा पार्ट सेम ही लिखा हुआ है, ओके। अब यहाँ से अगर माइनस हटा दूं, ब्रैकेट ओपन कर दूं, तो ये लिखा हुआ है सिक्सटीन माइनस कितना, तो x square minus one whole square. ये मेरे पास वाई एक्स आ गया। आई थिंक सिक्सटीन ही क्या होगा इसका मैक्सिमा होगा, ठीक है ना। कैसे, ध्यान से देखो। तो अब वाई एक्स इक्वल टू, ये मेरे पास क्या आ रहा है, वाई एक्स इक्वल टू आ रहा है, ठीक है। आगे भी है पेज, ये मैं अगला क्वेश्चन आ गया। देखो तो वाई एक्स इक्वल टू जो आ रहा है ना, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखो हाँ देखिए यहाँ पे लिखूँ, देखो अब डायरेक्ट यहीं से निकाल लेता हूँ। तो हमारे पास वाई एक्स इक्वल टू कितना आ गया, तो sixteen minus and then x square minus कितना था देखना पड़ेगा, x square minus one whole square, okay, x square minus one और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, होल स्क्वायर, राइट, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे आप बता सकते हो ना कि एक्स स्क्वायर माइनस वन जो होल स्क्वायर है वो क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होगा, क्योंकि स्क्वायर है, ठीक है। अब जब यहाँ पे हम माइनस लगा देंगे तो minus x square minus one whole square हो जाएगा, वो लेस देन इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगर दोनों साइड सिक्सटीन ऐड कर दें, ठीक है ना, तो अगर सपोज करो मैंने यहाँ पे प्लस सिक्सटीन कर दिया तो यहाँ भी कितना हो जाएगा, प्लस सिक्सटीन हो गया। और ये पूरा आपके पास क्या है, वाई एक्स है, यानी कि y x less than equal to कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया, यानी कि वाई एक्स का जो मैक्सिमम वैल्यू है वो क्या हो गया, सिक्सटीन। तो ये कितना आंसर आ गया मेरे पास, सिक्सटीन। तो ये हमारा आंसर आ गया। कंप्लीटिंग द स्क्वायर यूज मैंने किया, आप डिफ्रेंशिएट करके भी इस स्टेप में, इस स्टेप में कौन सा स्टेप में यहाँ आ गया था ना, यहाँ से आप इसको डिफ्रेंशिएट करके भी आप इसका मैक्सिमा मिनिमा निकाल सकते हो, जो भी पूछ रहा है। यहाँ पे मैक्सिमा निकाल रहे थे, मतलब पूछा तो हम लोग मैक्सिमा निकाल रहे थे। तो दो मेथड है, और भी मेथड है तो उससे भी निकाल लीजिए, ठीक है। तो ये Differential equation का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है Limits का। इसका मैंने वीडियो कल भी बनाया था, लेकिन थोड़ा सा मैंने सोचा कि और डिटेल में इसको एक्सप्लेन करके वीडियो बनाऊँ, ठीक है ना, तो मैंने इसको भी ले लिया। तो देखिए सबसे पहले ये जो प्रॉब्लम है jee advanced 2011 का है, ओके। तो यहाँ पे देखिए मैंने बोला कि jee advanced के कुछ स्टेप इजी होता है, कुछ स्टेप फंसाने वाला होता है। तो कहाँ पे फंसाने वाला है, कहाँ पे इजी है, ये हम देखते हैं और इस क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं। If limit this equal to this be greater than zero, मैंने बोला jee advanced का जब प्रॉब्लम आप सॉल्व करते हो क्वेश्चन को केयरफुली रीड कीजिए, एक एक स्टेटमेंट पर ध्यान दीजिए। एंड थीटा आपके पास इधर रखा है, then the value of theta, आपको थीटा का ही वैल्यू पूछ रहा है, चार ऑप्शन भी है सामने, ओके। आई थिंक पहला प्रॉब्लम था वो इंटीजर न्यूमेरिकल टाइप था, ओके, इंटीजर टाइप। अच्छा, अब सबसे पहले हम लोग इसको सिंप्लीफाई कर लें क्या, इतना, ठीक है। तो अब देखो लिखा हुआ है तो limit x to zero one plus x and then L N one plus b square, देख रहे हो मैं एक एक स्टेप कैलकुलेशन भी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है ना।
और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कैलकुलेशन पे ज़रूर ध्यान देना है, प्लस माइनस का मिस्टेक नहीं होना चाहिए। ओके, ये मेरे पास दे रखा है। तो सबसे पहले इस लिमिट को हम लोग सॉल्व करें। तो इसको सॉल्व करने का एक बहुत ही ज़बरदस्त मेरे पास क्या है, फार्मूला है, ठीक है ना। फार्मूला रिजल्ट तो हमें याद रखना पड़ेगा ना, वरना कई फार्मूला ऐसा है जिसका डेरिवेशन टफ होता है, तो एग्जाम में हम उस फार्मूला को पहले ड्राइव करेंगे तब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तब तो मेरा काम बन गया, तब तक क्वेश्चन सॉल्व होगा ही नहीं। इसलिए रिजल्ट भी याद रखना जरूरी है। आपको बस माइंड में ये एम होना चाहिए कि क्वेश्चन को कितना जल्दी सॉल्व कर लें, ये एग्जामिनेशन हॉल में यही दिमाग काम करना चाहिए। अब उसी के लिए आपको रिजल्ट याद करना पड़े तो रिजल्ट भी याद कीजिए, लेकिन आपका वो कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए, डेरिवेशन भी उसका आना चाहिए और रिजल्ट भी याद होना चाहिए। रिजल्ट भूल गए तो डेरिवेशन करके भी हम वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, राइट। तो देखिए इसके लिए एक फार्मूला, तो limit x to zero one plus k और यहाँ पे लिखा हुआ एफ एक्स दिस, एंड यहाँ पे अगर वन अपॉन एफ एक्स है, ठीक है, which is equal to result क्या होता है, ए टू पावर के, और के इज क्या है, कांस्टेंट, कोई भी वैल्यू हो सकता है, ठीक है, ओके। तो जब देखो ये दिस होता है तो कुछ ऐसा ही तो आपको ये लिमिट भी दिख रहा है, लिमिट एक्स टू जीरो सब सेम वन वन, यहाँ पे देखो एक्स, यहाँ पे क्या दे रखा है एफ एक्स, तो ये है ना, ये आपके पास एफ एक्स है। अच्छा ये एक्स है, यहाँ पे वन अपॉन एक्स है, तो फॉर्मूला देखो एफ एक्स है तो यहाँ पे वन अपॉन एफ एक्स बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। और देखो ये जो L N one plus B square यानी कि ये वाला पार्ट है और के है, दोनों आपस में क्या है, इक्वल ही तो है। तो अगर मैं इतना को, अगर मैं यहाँ पे देखो ये वाला पार्ट को मैं ऐसे लेता हूँ तो ये जो वैल्यू है आपका किसके इक्वल है, तो के के इक्वल है, क्योंकि ये भी कांस्टेंट है और के भी क्या है, कांस्टेंट है। सो हम लोग डायरेक्ट यहाँ से अगर आ जाए, यहाँ से अगर आके लिखूँ मैं, ठीक है, तो क्या लिख सकता हूँ, ये पूरे का वैल्यू क्या है, पूरे का वैल्यू है L N E to the power L N and then one plus कितना B square which is equal to क्या लिखा हुआ है, two B sine square theta. अब ये स्टेप आपको लिखना जरूरी है नहीं ना, ये डायरेक्ट हम इसको ये लिख सकते हैं ना, वो भी बिल्कुल थर्टी सेकेंड में, ओके। अब देखिए ई टू पावर दिस, बाहर कोफिशिएंट क्या है, वन है और वो भी क्या है, प्लस है, तो direct e to power L N F x जो भी यहाँ पे होता है वही वैल्यू होता है, यानी कि ये वैल्यू कितना गिवन है, one plus B square equal to two B और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब एक हम और करते हैं, यहाँ पे वन प्लस बी स्क्वायर, यहाँ भी बी दिख रहा है तो बी को एक साइड कर लेते हैं, तो one plus B square upon B which is equal to क्या, टू साइन स्क्वायर थीटा। अच्छा इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो वन अपॉन बी कर दूँ क्या, one upon B and plus कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा, ओके। अब हमें बस इतने को समझना है। अब देखिए ये लिमिट को सॉल्व करना कितना आसान था, लेकिन अब हम पहुंच चुके हैं कहाँ, तो यहाँ पहुंच चुके हैं। अब इसको हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है, आई मीन थीटा का वैल्यू बताना है। तो हमें अब क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे तो b में दे दिया, यहाँ पे b plus one by B की जगह कुछ नंबर होता थ्री फोर फाइव, तो हम उसको आसानी से इवेल्युएट कर सकते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे b और वन बाई बी में दे दिया है। अब देखिए जब भी आपके पास कुछ ऐसा सिचुएशन आता है b plus one upon b equal to two sine square theta, तो आपको सबसे पहले ये जो लेफ्ट हैंड साइड है, ठीक है ना, और राइट हैंड साइड है, दोनों को इंडिविजुअली आपको डिफाइन करना पड़ेगा। मतलब इसका भी आप मैक्सिमम मिनिमम चेक करो और इसका भी क्या करो, मैक्सिमम मिनिमम चेक करो सबसे पहले, ठीक है ना, एक मैक्सिमा एंड मिनिमा सबसे पहले इसका चेक करो, और इसका भी check maxima and minima. Okay, अब अगर इसको हम लोग चेक करते हैं, मतलब जो एल एच एस है, ओके, अब इसके लिए कैसे निकाला जाए, तो देखो बी ग्रेटर देन क्या दे रखा है, जीरो दे रखा है, आपको काम आसान कर दिया, बी ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है। सो हम लोग यहाँ पे b plus one by b में अब हमें मैक्सिमम मिनिमा चेक करना है, तो हम क्या लगा लें, A M G M inequality apply कर लें। ओके, तो अब हम क्या लगाएंगे, तो A M greater than equal to क्या, जी एम, क्योंकि बी भी पॉजिटिव है और वन अपॉन बी भी क्या है, पॉजिटिव है, और ए एम जी एम हमेशा पॉजिटिव नंबर पे ही लगता है, ठीक है। तो अब ए एम ऑफ दिस यानी कि b plus one upon b divided by two greater than equal to G M, यानी कि b into one upon b and power कितना, वन अपॉन टू, ठीक है। So b plus one upon b आ चुकी है cancel out, one to power one by two, ये क्या दे रखा है, वन ही दे रखा है, तो b plus one upon b greater than equal to कितना हो गया, टू हो गया। ओके, ये हमने एल एच एस को डिफाइन किया, यानी कि एल एच एस का जो मिनिमम वैल्यू है वो कितना है, टू है। ओके, अब डिफाइन करते हैं नाउ, अब डिफाइन करते हैं आर एच एस को, या हम लिखते हैं, देखना ध्यान से, sine square theta, two sine square theta है ना। अब साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, लेस देन इक्वल टू क्या होता है, वन होता है। Okay, so two sine square theta less than equal to कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एल एच एस का जो मिनिमम वैल्यू कितना है, टू है, और आर एच एस का जो मैक्सिमम वैल्यू है क्या हो, क्या है, टू है। यानी कि यहाँ पे मैं लिखना चाहूँ मिनिमम वैल्यू इक्वल टू कितना आ गया, टू, और यहाँ पे अगर मैं लिखना चाहूँ तो यहाँ पे लिखूंगा मैं मैक्सिमम वैल्यू इक्वल टू कितना हो गया, टू हो गया। यानी कि ये वैल्यू या तो टू होगा, टू से बड़ा होगा, और ये क्या होगा, मैक्सिमम टू होगा या टू से छोटा होगा, ठीक है। तो दोनों वैल्यू इक्वल कब होगा, तो टू पे इक्वल होगा, बस यही समझना था। तो यानी कि यहाँ पे हम डायरेक्टली लिख सकते हैं equality hold if b plus one upon b which is equal to two sine square theta और विच इज इक्वल टू क्या लिखेंगे, टू, राइट। बस इतना ही करना था आपको, ठीक है। सो अब यहाँ से हमें इससे मतलब है क्योंकि हमें थीटा निकालना है, तो हम लिख सकते हैं two sine square theta equal to two, यानी कि sine square theta equal to one. So हम यहाँ लिख सकते हैं sine theta equal to plus minus one, दो केस बनेगा मेरे पास, sine theta equal to one and then sine theta equal to minus one. Okay, अब देखिए हमें थीटा तो ऑलमोस्ट निकल ही गया है, थीटा बिलोंग्स टू दिस और हमें वैल्यू ऑफ थीटा, तो अब हमारे पास, चलो यहाँ पे लिखता हूँ, देखो sine theta equal to one था और साइन थीटा इक्वल टू कितना है, माइनस वन, तो साइन कितने, sine pi by two equal to one होता है, ठीक है। इसको लिख सकता हूँ क्या मैं, कितना साइन पाई बाई टू लिख दूँ, और इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, sine minus pi by two minus pi by two which is equal to minus और कितना sine pi by two. Okay, नहीं, एक, एक, एक मिनट, एक मिनट, इसको लिखने की जरूरत ही नहीं है, इसको मैं क्यों लिखा।
हाँ sine minus pi by two, क्योंकि माइनस बाहर निकल जाएगा, माइनस साइन बाई टू कितना हो गया आपके पास, वन ही होता है, ठीक है ना, माइनस वन होता है। तो एक आ गया आपके पास थीटा इज इक्वल टू क्या हो सकता है, पाई बाई टू हो सकता है, थीटा इज इक्वल टू क्या हो सकता है, तो माइनस पाई बाई टू हो सकता है, और भी हो सकता है, लेकिन आई थिंक इस इंटरवल में आपका ये दो वैल्यू सेटिस्फाई करेगा, ऑप्शन में आपका यही है। तो ये तो हट गया, ऑब्वियसली साइन थीटा वन है, pi by four not possible, ये not possible, not possible, D is the right option, हमारा आंसर आ गया, ठीक है। और इस इंटरवल में आपका ये दो वैल्यू सेटिस्फाई करेगा, राइट। तो देखो अच्छा प्रॉब्लम था ना, ये भी मेरे ख्याल से क्या है, नहीं ऑप्शन तो था ही, तो न्यूमेरिकल टाइप नहीं है, मतलब ये हमारा आंसर आ गया, ओके ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंटीग्रेशन का है, सॉरी देखिए, अच्छा ये प्रॉब्लम Indefinite integration का है। हालांकि Indefinite integration से jee advanced प्रॉब्लम बहुत कम पूछता है, लेकिन ये प्रॉब्लम को वो मेरे ख्याल से डेफिनेट में डाल सकता है, ठीक है। कैसे करेंगे ध्यान से देखिए। तो जब भी आपको Indefinite integration में प्रॉब्लम ऐसा दिखता है, देखो मतलब sine x plus sine x plus tan x यहाँ दिख रहा है, पावर यहाँ पे कुछ भी हो, सेवन बाई टू हो, फाइव बाई टू हो, या फिर थ्री हो, या फिर फोर हो, या फिर फाइव हो, या फिर सिक्स हो, ठीक है, और ऊपर में सेक स्क्वायर एक्स है या फिर सेक एक्स है या फिर ना हो, तब भी आपको एक ही काम करना है। क्या करना है, टी इक्वल टू क्या पुट कर लेना है, तो sec x plus tan x, आपको बस एक काम करना है, मतलब सब्स्टिट्यूशन मेथड से हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, बस ये समझना जरूरी था। अब फटाफट क्या करना है, तो d t upon d x, यानी कि इसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, तो सेक एक्स का differentiation sec x into tan x और tan x, tan x का सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। So d t equal to, यहाँ से अगर हम लोग सेक एक्स कॉमन ले लें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे पास, tan एक्स प्लस कितना हो जाएगा सेक एक्स, और इंटू यहाँ पे क्या लिख देंगे डी एक्स, ठीक है, विच इज इक्वल टू यहाँ पे लिख लेंगे सेक एक्स, और ये कितना वैल्यू है मेरे पास, sorry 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 sec x और sec x plus tan x को हमने क्या माना है, टी माना है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टी एक्स, क्योंकि इस वैल्यू को टी माना है ना। और फाइनली मुझे अब टी इक्वल टू ए माना है तो पूरे को मुझे टी में ही कन्वर्ट करना पड़ेगा, ओके। सो ये आ गया मेरे पास, तो हम लिख सकते हैं d t divided by t equal to क्या हो जाएगा मेरे पास, sec x into d x, okay. So अब हम डायरेक्ट यहाँ से आते हैं, सो इंटीग्रेशन, अब देखो ऊपर में क्या लिखा हुआ है, sec square x into d x, तो इसको मैं एक सेक एक्स रखूंगा और sec x into d x को क्या लिखूंगा मैं, डी टी डिवाइडेड बाई कितना, टी डिवाइडेड बाई ये क्या लिया है मैंने टी, यानी कि टी टू पावर कितना हो जाएगा nine upon two, which is equal to integration, यहाँ पे लिख लूंगा सेक एक्स और then d t divided by, अब देखो एक्सपोनेंट रूल से दोनों का पावर ऐड हो जाएगा, बेस इक्वल है तो टी टू पावर कितना हो गया इलेवन बाई टू, ओके। अब सेक एक्स को भी आपको रिप्लेस करना है, अब ये इंपॉर्टेंट है कि इसको कैसे रिप्लेस करेंगे। अब देखो यहाँ पे आके बच्चों को प्रॉब्लम होता है, ठीक है ना, यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है, मैं स्टेप को मेंशन कर देता हूँ, ठीक है ना, यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है सेक एक्स को कैसे इवेल्युएट किया जाए, ओके। तो देखिए सबसे पहले आपने sec x plus tan x को हमने टी माना है, ठीक है। अब यहाँ पे जब भी आपको sec x या tan x का वैल्यू इवेलुएट करना है तो ट्रिग्नोमेट्री का ही आइडेंटिटी यूज कर लीजिए, sec square x minus tan square x equal to one. यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे a square minus b square, यानी कि sec x minus tan x और इंटू यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग sec x plus कितना tan x which is equal to क्या लिखा हुआ है, वन हो गया। मैंने a square minus b square equal to a minus b into a plus b identity use किया। ओके, अब sec x plus tan x कितना है, टी है, यानी कि यहाँ लिख सकते हैं तो sec x minus tan x और इंटू यहाँ पे t which is equal to one, so sec x minus tan x equal to कितना आ गया, वन अपॉन टी आ गया, ठीक है। अच्छा एक काम करता हूँ फिलहाल इसको समझने के लिए, हम्म, इसको मैं आ, ऐसे ये मान लूँ, ठीक है, और इसको मैं क्या करता हूँ, बी मान लेता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, a and then plus b दोनों को क्या कर लिया, ऐड कर लिया। ओके, जब ऐड करेंगे तो देखो tan x और tan x क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, बचेगा मेरे पास टू सेक एक्स डायरेक्ट। देखो सेक एक्स का वैल्यू आ गया ना इन टर्म्स ऑफ टी, जब दोनों को माइनस करोगे तो tan आ जाएगा। ओके, बट हमें क्या चाहिए, सेक एक्स चाहिए, तो sec x equal to one by two and then t plus कितना, वन अपॉन टी। सो अब फाइनली इंटीग्रेशन पे, सो इंटीग्रेशन क्या लिखा हुआ था, मेरे ख्याल से सेक एक्स लिखा हुआ था और ऊपर में डी टी लिखा हुआ था, टू भी था क्या, नहीं, एंड टी टू पावर कितना लिखा हुआ था, इलेवन बाई टू, ठीक है। अब सेक एक्स का वैल्यू आ चुका है तो वन बाई टू को बाहर कर लेते हैं, इंटीग्रेशन ए लिखा हुआ है t plus one upon t divided by t to power कितना, इलेवन बाई टू, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डी टी, ठीक है। अच्छा थोड़ा सा फ्रेश लिख दूँ तो one by two integration this upon this अलग अलग करके, तो ये वन है और ये कितना हो जाएगा इलेवन बाई टू, यानी कि वन, अच्छा देखो ऐसे t upon t to power eleven by two, ठीक है, एंड then plus ए क्या हो जाएगा, वन अपॉन में टी पर power eleven by two into t, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा डी टी, राइट। अब हमें थोड़ा सा एक काम और करना पड़ेगा, वन बाई टू लिखा हुआ है इंटीग्रेशन, अब टी टू पावर कितना हो जाएगा भाई बताना, यहाँ पावर वन है तो one minus eleven by two, t to power कितना, तो minus nine by two and then plus ये बाई टू है, और ये हो जाएगा eleven by two plus one कितना हो जाएगा, थर्टीन बाई टू, और फाइनली हम इसको लिख सकते हैं टी टू पावर माइनस कितना थर्टीन डिवाइडेड बाई टू, और यहाँ पे हो जाएगा दिस और यहाँ पे डी टी। बस इंटीग्रेट कर लीजिए दोनों को, तो वन बाई टू, ठीक है, ब्रैकेट। अब इसको इंटीग्रेशन करेंगे तो बहुत बेसिक सा हो गया ना, minus nine by two plus one divided by minus nine by two plus one and then plus t to power minus thirteen by two plus one divided by minus thirteen by two plus one and then plus constant of integration, right, this. तो अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस सेवन बाई टू, ठीक है ना। चलो लिख देता हूँ, टी टू पावर कितना हो गया, minus seven by two divided by minus seven by two and plus t to power कितना, minus eleven by two divided by minus कितना, eleven by two this and then plus c, ठीक है। और यहाँ पे अब हम लिख सकते हैं टी के वैल्यू पुट कर लेना, मैं यहाँ पे मेंशन कर लेता हूँ, where t equal to क्या है, सेक एक्स प्लस या tan x, ये तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर लेना और जैसे आपका ऑप्शन होगा वैसे ऑप्शन मैच करा लेना, ठीक है। तो देखो फाइनली इंटीग्रेट करने आ गया तो ऑप्शन मैच कराना भी ज़्यादा टफ नहीं होता, हो ही जाता है वो तो। कुछ कॉमन वॉमन लेके देखो यहाँ पे कुछ इसमें कॉमन आएगा, इस पावर को पॉजिटिव कर लेना, इसको इधर फ्रेश लिख लेना, आंसर आ जाएगा, ठीक है। बट आपको कहाँ पे ध्यान रखना है, तो हमें देखो हमें ध्यान रखना था कि sec x plus tan x को टी लेना था। जब भी सेक एक्स आपके पास निकालना हो और sec x plus tan x का कुछ वैल्यू गिवन हो तो हम लोग इस आइडेंटिटी का यूज करके वो वैल्यू निकाल सकते हैं, ओके। एंड पिछला प्रॉब्लम में कहाँ पे फंसाने वाला था, तो पिछला वाला में प्रॉब्लम में आपको फंसाने वाला स्टेप कौन सा था, तो फंसाने वाला स्टेप ये वाला था, ठीक है ना। ये था, यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है, ये प्रॉब्लम वाला स्टेप था। तो इसको कैसे करना है मैंने बता दिया आपको। दोनों का हम मैक्सिमा मिनिमा निकाल कर देख सकते हैं, मतलब जो भी निकल जाए। जैसे यहाँ पे मैंने इसका मैक्सिमा निकाला और इसका क्या निकाला, मिनिमा। हो सकता है कि इसका मैक्सिमा और इसका क्या निकलता, मिनिमा, वो डिपेंड करेगा, ठीक है ना। तो ये दोनों वैल्यू आपको चेक करना है और चेक करने के बाद, अ, इक्वलिटी होल्ड करने के लिए एक ही वैल्यू आएगा। जैसे देखो ना, टू इसका क्या आ गया मिनिमा, टू इसका क्या आ गया मैक्सिमा। अब ये टू से बड़ा होगा, ये टू से क्या होगा, छोटा होगा, तो इक्वलिटी होल्ड कहाँ पे करेगा, तो टू पे करेगा, बस यही पकड़ना था। तो यहाँ पे बच्चों को प्रॉब्लम हो सकता है इस स्टेप में। ये स्टेप ज़्यादा टफ नहीं था, ये स्टेप बहुत आसान था। अगर ये फॉर्मूला याद है तो बस थर्टी सेकंड, दस सेकंड में, अदरवाइज आप नॉर्मल तरीके से भी इसका यूज कर, मतलब यूज करके भी इसका Limits को मतलब इवेलुएट कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट प्रॉब्लम बहुत आसान सा था, फर्स्ट प्रॉब्लम में आपको ज़्यादा कुछ टफ नहीं था, कहीं पे भी कोई भी स्टेप फंसाने वाला नहीं था। तो I hope ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा और अगर अच्छा लगा होगा प्रॉब्लम और आपको सॉल्यूशन समझ में आया होगा, मतलब प्रॉब्लम कहने का मतलब क्वेश्चन तो अच्छा लगेगा ही क्योंकि jee advanced का है। सॉल्यूशन अगर समझ में आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.